भारत में रियल स्टेट सेक्टर की कमजोरी को अब छोटे शेहरों जिने टीर 2 और टीर 3 कहा जाता है उनसे मदद मिलने लगी है इस ट्रेंड में बढ़ोतरी की बड़ी वजा छोटे शेहरों में तेजी से विक्सित होता इंफ्रास्ट्रेक्चर और कम कीमत है इसके साथ ही प्रवासी भारतिय निवेशकों के लिए भी पैसा लगाने के मकसद से ये मार्केट फाइदेमन साबित हो रहे हैं जानकारू का मानना है कि सरकार की इस सेक्टर को पारदर्शी बनाने की कोशिश से निवेशक यहाँ पर आकरशित हुए है अब केवल वही निवेशक यहाँ पर आ रहे हैं जो लंबे वक्त तक निवेश के जरिये वाजिव मुनाफा कमाना चाहते हैं पिछलोग कुछ महीनों में हमने देखा है कि institutional funds and private equity funds ने भी अपना रुजान tier 2 शेहरों की तरफ बढ़ाया है इसके कुछ कारण हमें नजर आए हैं और सबसे पहला कारण है कि प्रधान मंतरी आवास योजना के जो benefits हैं वो लेने के लिए tier 2 शेहरों के products की कीमत and यहां के buyer की आमदनी बिल्कुल perfect है एनरोग property consultant के एक हालिय सर्वे के मताबिक 26 फीजदी निवेशकों ने tier 2 और tier 3 शेहरों की property में भरोसा जताया सर्वे में दाबा किया गया है कि 58 फीजदी लोगों ने छोटे शेहरों में अपने रहने के लिए property खरीदी है 42 फीजदी लोगों ने निवेश के लिहास से यहां पर property खरीदी है एनरोग के पिछले सर्वे के मुकाबले ये आकड़ा 10 फीजदी ज्यादा है छोटे शेहरों में residential property के बढ़ते चलन ने अब वहाँ पर commercial properties की demand में भी इजाफा किया है hospitality और commercial जो sectors हैं उनकी उन sectors के जो tenants हैं बड़े बड़े tenants उनके बड़े expansion plans हैं तो उनकी खुद की demand small cities में बहुत अच्छी आ रही है तो उनकी demand को fulfill करने के लिए developers development ला रहे हैं small towns में और all around growth हो रही है इन इलाकों में property की demand में बढ़ोतरी की एक बजा अंतरिम बजट में किये गए कई अलाम भी रहे है इसमें मकान से किराई की आमदनी पर TDS छूट की सीमा 1,80,000 से बढ़ा कर 2,40,000 करना रहा है इसके साथ ही capital gain tax पर छूट का दायरा जो पहले एक घर पर निवेश तक सीमित था उसे बढ़ा कर दो घरों तक करना भी demand में बढ़ोतरी की वज़ा बना है इन दोनों वज़ों से लोगों को किराई की आमदनी हासिल करने के लिए property निवेश करना फिर से फायदे मन नजर आने लगा है इसके साथ ही RERA के आने से भी लोगों का भरोसा बढ़ा है जिसे GST rate में कमी का दोहरा फायदा मिला है हालकि इन शहरों में रियल स्टेट का दायरा अभी तक ज्यादा बड़ा नहीं था अब जब यहां पर बड़े प्रोजेक्ट्स का निर्माड होगा और उनका पजेशन लोगों को मिलेगा तभी अपने सबसे बड़े इम्तिहान में ये सेक्टर पास हो पाईगा वरना इसका हाल भी बड़े शहरों के अधूरे प्रोजेक्ट्स जैसा ही हो जाएगा ऐसे में रियरा के साथ तमाम दूसरी एजंसियों की भी सिम्मेदारी है कि ग्रहकों के हित के लिए हर हाल में सुरक्षित रहें